आग तो आएंगे घर कई जद में आज ये connected world है सर अगर तालिबान में कुछ हुआ है तो असर उसका पाकिस्तान में दिखाई दे रहा देखिए कैसे घुसपैट हो रही है और पाकिस्तान जो कर रहा है वहां तो एग्रेवेट हो जाएगी problem सर तो समस्या का समाधान कहा दिख इसका दे रहा है सिर्फ इसके अलावा कि पाकिस्तान खुदी अपना कोर्स करेक्शन करें ब्रजेश कुमार जी से मैं ये बात समझना चाहते हूं अगर उनको आवाज जारी हो मेरी तो हाँ मैं आपको सुन सकता हूं क्या मैं क्या आप सुन सकते हैं बिल्कुल बढ़िया स सिरसुदा चलता रहेगा उन्हें सिर्फ अपनी आर्मी की परवाह है देश की परवाह नहीं है पूरे उनके administration के अंदर कंड कंड पर उनका control है financial और otherwise तो जब तक हम पाकिस्टान की अवाम को यह नहीं समझा सकते हैं या वो खुद नहीं समझ सकते हैं कि उनका future इस माहौल में खराब है जे और को कोई improve करने की गुंजाइश नहीं है तब तक शार्य चलता रहेगा लेकिन सर सवाल यह है कि अब यहाँ जैसे जी ट्वेंटी समिट हो रही है मैं यह जानना चाहता हूँ एक बात रजा फैजल ने अभी बड़ी अच्छी कही कि देखिए तालिबान को की बहतरी के बगएर विश्व की बहतरी नहीं हो सकती इन फैक्ट किसी भी कॉर्णर की बहतरी के बगएर अगर आप किसी को छोड़ देंगे आइसोलेशन में और अगर आप यह सोचेंगे हम साइलोस में जी रहें तो ऐसा नहीं है मैं यह जानना चाहता हूँ प्रोफेसर अमिताब आपके पास आने के बाद कि यह साइलोस जो क्रियेट किये गए हैं यह वर्ल्ड पॉलिटिक्स को सूट करते हैं सर वर्ल्ड अपनी बहतरी चाहता है कि पॉलिटिक्स चाहता है कि कई जगा कई देश में कुछ ऐसी विवस्थाएं आगी हैं जिनका निराकरन वो भी नहीं करना जाते हैं जैसे तुर्की में पाकिस्तान में यह अपने आपको इतना इन्होंने अपने गिरफ्त में ले लिया है जैसे पाकिस्तान को आर्मी ने गिरफ्त में लिया हुआ ह और इससे कैसे निकले यहीं जाते हैं। पाकिस्तान को तो मैं हमेशा बोता हूँ उसकी फॉर्ण पॉलिसी निसेंस वैल्यू है। वो कहते हैं तुमी ने दर्द दिया है, तुमी दवा देना। दुनिया भर में टेर्रिनिजम फैलाता है। दुनिया भर में अफगानिस्तान के लिए वो भीक मांगता है और और वो कहता है कि अगर दुनिया अफगानिस्तान को सपोर्ट नहीं करेगी, तो क्या करेगी और कोई चारा नहीं है। पाकिस्तान की फॉर्ण पॉलिसी, पाकिस्तान की आर्मी, पाकिस्तान की लेडरान, जब तक ये नहीं समझेंगे कि वर्ड पॉलिटी एक कम्प्लीट होल है. आप जब ये बोल रहे हैं सर मैं अपने दफ्सकों को बता दो कि ये ग्राफिक यहां उपर वो लगातार देख रहे हैं, जब आप बोल रहे हैं, आप इस पूरे पैनल की उपर ये ग्राफिक्स जो देखा जा रहा है, आप ज़रा देखिए.